अच्छा हम लोग देख रहे थे मल्टीमीडिया प्रोजेक्ट्स के अंदर स्केजुलिंग को, ठीक है? स्केजुलिंग को ही कंटिन्यू कर रहे हैं हम लोग। At this stage clients need to approve or sign off on the work created ठीक है? स्केजुलिंग के अंदर ही क्या है? फुल फ्लेज स्केड्यूल कर ली जाती है क्या क्या चीज़ें रिक्वायर्ड हैं, कितनी कितनी रिक्वायर्ड है और फिर क्लाइंट से क्या है साइन करवा लिए जाते हैं, ठीक है? एक कॉन्ट्रैक्ट जो है वो साइन करवा लिया जाता है। Any revision of previously approved material would require a change order ठीक है? फिर पहले से अप्रूव हुई चीज़ों के ऊपर अगर रिवीजन की जा रही है, उनको कुछ मॉडिफिकेशंस वगैरह देनी है तो वो भी हो जाती हैं, ठीक है? लेकिन उसमें क्या है फिर फर्दर वो सारे काम जो दोबारा से करने पड़ते हैं, अगर जो है लेट प्रोजेक्ट के अंदर चेंजेस वगैरह रिक्वायर्ड हो तो। A change order stipulates that the additional cost of revising previously approved material should be borne by the client. अच्छा अब ये कह रहे हैं कि अगर पहले से जो चीज़ें अप्रूव हमने कर दी हैं और फिर हम उनके अंदर चेंज करवाना चाह रहे हैं तो वो जो चेंज हम करवाएँगे ना एक्स्ट्रा का बाद में, उसके लिए चार्जेस होंगे। ऐसा नहीं होगा कि उसी प्रोजेक्ट की कॉस्ट के अंदर ही सारी चीज़ें दोबारा हो जाएँगी, नहीं। ठीक है, अगर आप कहते हैं कि नहीं, ये इस तरह नहीं, मुझे थोड़ा डिफरेंटली चाहिए या रिक्वायरमेंट चेंज होगी आपकी तो वो क्या है, उसके अलग से चार्जिंग होंगे, वो दोबारा से फिर बजटिंग होगी, ठीक है। When negotiating with the client limit the number of revision allowed ठीक है। तो जब आप क्लाइंट के साथ बात कर रहे हैं, सारी चीज़ें वहाँ पे प्लान कर रहे हैं, वहाँ पे आप रिवीजन की लिमिट्स जो स्पेसिफाई कर देंगे कि आप कितनी दफ़ा दोबारा से रिवाइज करवा सकते हैं, कितनी दफ़ा दोबारा से चेंजेस करवा सकते हैं, ठीक है। क्योंकि अगर ये लिमिट नहीं रखेंगे ना तो फिर क्लाइंट क्या बार बार से चेंज करवाता रहेगा। जब उसको बताया जाएगा कि इतने टाइम वो चेंज करवा सकता है और उसके ऊपर कॉस्ट है, तो फिर वो सोच समझ के बार बार चेंज करवाएगा। Okay, next is estimating. Cost estimation is done by analyzing the task involved in the project and the people who build it. Cost estimation के अंदर क्या चीज़ होगा? प्रोजेक्ट के लिए जो जो सी चीज़ें चाहिए, जो से टास्क और उनको करने के लिए जितने भी पर्सन, जितने भी लोग चाहिए, उन सब की कॉस्ट एस्टिमेशन इसके अंदर आ जाएगी, ठीक है। The hidden cost of administration and management are also included in the cost estimation, ठीक है। उसके अलावा प्रोजेक्ट मैनेजमेंट के लिए, एडमिनिस्ट्रेशन के लिए, टेस्टिंग के लिए, ट्रैकिंग के लिए जितनी भी कॉस्ट होंगी जो हिडन है, जो सामने नज़र नहीं आ रही होती, ठीक है, वो सारी क्या इसके अंदर इंक्लूडेड होंगी। A contingency rate of 10 to 15% of the total cost should be added to the estimated cost. तो एस्टिमेटेड कॉस्ट के अंदर टोटल कॉस्ट का 10 टू 15% जो है एक कॉन्टीजेंसी रेट रखा जाता है, ठीक है, एक्स्ट्रा का बजट जो है रखा जाता है। कॉन्टीजेंसी रेट इसलिए रखा जाता है कि जो पहले से एक्सपीरियंस प्रोजेक्ट्स होते हैं उनकी बेस के ऊपर कि इतना इसके ऊपर फर्दर लग सकता है या फिर कोई फेलियर इस तरह का आ सकता है, ठीक है, उस एक्सपीरियंस की बेस के ऊपर हम कॉन्टीजेंसी प्लान्स बना लेते हैं, उसकी कुछ अमाउंट रख लेते हैं ताकि अगर कोई बैड सिचुएशन हो तो उसको हम क्या है मिटिगेट कर सके, उसको जो मिनिमाइज कर सके, उसको कंट्रोल कर सके फ़ौरन से। तो वो सारी ये कॉस्ट इसके अंदर इंक्लूड होती है। Time, money and people are the three elements that can vary in project estimate. ठीक है, प्रोजेक्ट एस्टिमेशन तो हम कर लेते हैं, लेकिन ऑलमोस्ट ये हर तरह से वेरी हो जाता है, चेंज हो जाता है। ठीक है, टाइम जो है वो भी कभी कम कभी ज़्यादा लग जाता है, मनी भी चेंज हो जाते हैं बजट के लिहाज से, और पीपल ठीक है वो भी चेंज होते रहते हैं, अक्सर टेक्नोलॉजी भी चेंज हो जाती है, तो ये सारी चीज़ें ये वेरी करती रहती हैं, लेकिन फिर भी हम एस्टिमेशन कर लेते हैं। The time at which payments are to be made is determined. Payments are usually made in three stages. ठीक है, अब यहाँ पे क्या है, ये तीनों स्टेजेस बताई हुई हैं, टाइम, मनी एंड पीपल। ठीक है, मतलब ये बताया हुआ है कि तीन टोटल हमारे element. The billing rate should be equal to the total cost plus a reasonable profit margin. ठीक है, अब बिलिंग रेट जो होगा should be equal to the total cost, ठीक है, टोटल जितना उसके ऊपर बजट लग रहा है प्लस रीजनेबल जितना आपने प्रॉफिट उस पर लेना है वो भी साथ में ऐड करके तब आपका टोटल जो है वो बिल बनेगा। Typically billing rates for multimedia projects range from the dollar sixty to one fifty an hour. ठीक है, पर आवर के लिहाज से अगर आप लोग ले रहे हैं तो मल्टीमीडिया प्रोजेक्ट के लिए एक रेट डिफाइन कर दिया sixty to one fifty dollar per hour. ठीक है, इतना अर्न होता है। Lower rates do not necessarily imply poor quality of work, they could rather mean lower overhead. ठीक है, अगर लो रेट है, इससे कम अगर <clears throat> स्पेसिफाई किया जा रहा है रेट, तो उसका ये मतलब नहीं है कि आपका प्रोजेक्ट बड़े पुअर लेवल का है, वो अच्छा नहीं है, इस वजह से इसकी जो है वो मनी जो है वो कम है। ये भी हो सकता है कि उसके अंदर इतना टास्क ना हो, इतना ओवरहेड ना हो, ठीक है, इतना ज़्यादा बर्डन ना हो जिसकी वजह से इस तरह से है। The demand supply mechanism determines the prices. ठीक है, डिमांड सप्लाई मैकेनिज्म उसके थ्रू भी प्राइसेस डिटरमिन कर दी जाती है कि डिमांड कितनी हो रही है, सप्लाई किस लिहाज से करनी है, उसके लिए कितना टाइम और बजट लगेगा, इस लिहाज से भी हम लोग कर सकते हैं। Contract, contractor and consultant can be hired but they should be billed at a lower rate. ठीक है, अब यहाँ पे क्या है, कॉन्ट्रैक्टर और कंसल्टेंट इनको भी हम लोग हायर करते हैं, क्योंकि इनके अंदर भी क्या है, हम लोगों ने जो डिफरेंट रेट्स वगैरह वो अंदर इंक्लूड करने होते हैं। ठीक है, कि कंसल्टेंट जो है वो अपनी फ़ी बता देता है, कॉन्ट्रैक्टर वगैरह वो अपनी फ़ी बता देता है। ठीक है, तो उसके लिहाज से क्या है, हमने इसको देखना होता है, उनकी भी पेमेंट इसके अंदर डालनी होती है। Ensure that contractor perform the majority of their work off-site and use their own equipments to avoid classifying them as employee. ठीक है, अब कॉन्ट्रैक्टर जो है अच्छा नेक्स्ट है हमारी एस्टिमेटिंग ठीक है? एस्टिमेशन को ही हम आगे कंटिन्यू कर रहे हैं। The categories of expenses incurred for producing multimedia are ठीक है? अब यहाँ पे क्या है कि आपके मल्टीमीडिया प्रोजेक्ट के अंदर जो एक्सपेंस है, वो किस किस तरह के, कितनी कैटेगरीज के वो एक्सपेंस हो सकते हैं। Project development cost production cost testing cost and distribution cost ठीक है? ये डिफरेंट तरह के कॉस्ट हैं, ठीक है? इनको अंदर हम इंक्लूड करते हैं एक्सपेंस के अंदर। अब इनको हम बारी बारी देख लेते हैं। प्रोजेक्ट डेवलपमेंट कॉस्ट अब डेवलपमेंट कॉस्ट के अंदर कौन कौन सी कॉस्ट आ जाती हैं? सैलरीज आ जाती हैं एम्प्लॉयज़ की क्लाइंट मीटिंग वगैरह अरेंज होती है, उसका एक्सपेंस आ जाता है। एक्विजिशन ऑफ़ कंटेंट्स आप जो मल्टीमीडिया कंटेंट्स सारे जो एक्वायर करते हैं प्रोजेक्ट के लिए, वो सारे इसके अंदर आ जाते हैं और जो कम्युनिकेशन होता है, ठीक है मीटिंग्स वगैरह, ये कम्युनिकेशन लिंक ये जिस भी चैनल से आप करते हैं, वो सारी कॉस्ट इसके अंदर आ जाती हैं, ठीक है प्रोजेक्ट डेवलपमेंट कॉस्ट के अंदर। इसके अलावा और कौन सी कॉस्ट आ जाती है प्रोजेक्ट डेवलपमेंट के अंदर? ट्रैवल की कॉस्ट आ जाती है, ठीक है, ट्रैवलिंग की कॉस्ट आ जाती है। उसके अलावा रिसर्च वगैरह अगर कोई करते हैं तो उसकी कॉस्ट आ जाती है। प्रपोजल एंड कॉन्ट्रैक्ट प्रिपरेशन की कॉस्ट आ जाती है, ठीक है। अगर आपने कोई डॉक्यूमेंट वगैरह बनाया है प्रपोजल बनाया है कॉन्ट्रैक्ट वगैरह तो वो सारा जो आप राइट अप करते हैं डॉक्यूमेंट जो स्टेशनरी लगती है, वो सारे इसके अंदर आ जाती है। उसके अलावा कोई एक्स्ट्रा के ओवरहेड्स वगैरह तो वो सारे इसके अंदर आ जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये क्या है, सारी एस्टिमेशन एक बना के रखा हुआ है सामने कि इस इस तरह से सारी कॉस्ट जो है हम लोग इसके अंदर डाल लेते हैं, ठीक है। हेडिंग दे के वो सारी इंक्लूड करते रहते हैं और फिर उस तरह से कर लेते हैं। Production cost can further be classified as, ठीक है। आप प्रोडक्शन कॉस्ट की बात कर रहे हैं तो इसके अंदर कौन कौन सी कॉस्ट आ जाएंगी। प्रोडक्शन कॉस्ट के अंदर हम कहते हैं management cost, content acquisition cost, ठीक है। मैनेजमेंट की जितनी कॉस्ट होगी, कंटेंट को एक्वायर करने की कॉस्ट होगी, कंटेंट क्रिएशन कॉस्ट, अगर आप कंटेंट्स खुद से क्रिएट कर रहे हैं कोई एलिमेंट्स वगैरह उनकी कॉस्ट, ग्राफिक्स प्रोडक्शन कॉस्ट, ठीक है, ग्राफिक्स वगैरह की cost, audio production cost, video production cost, ठीक है, ऑथरिंग कॉस्ट, ऑथरिंग मीन्स जो सॉफ्टवेयर वगैरह आप यूज़ कर रहे हैं उन सब की, तो ये सारी प्रोडक्शन के अंदर कॉस्ट आ जाएगी जो आपके प्रोजेक्ट को प्रोड्यूस करने के लिए कॉस्ट होगी। टेस्टिंग कॉस्ट, टेस्टिंग कॉस्ट के अंदर कौन कौन सी कॉस्ट आ जाती हैं? सैलरीज, ठीक है, जो टेस्टर वगैरह की होती हैं, फैसिलिटी रेंटल, ठीक है, अगर आपने कोई चीज़ रेंट वगैरह की हुई है उसकी लीज वगैरह देनी है वो। Printing cost, food and incentives, co-op fees, ठीक है, जो डिफरेंट लोगों को आप अगर पार्टिसिपेट करवाते हैं, ठीक है, किसी भी टेस्टिंग वगैरह के लिए या एनालिसिस वगैरह के लिए, उनकी पेमेंट जो है उसको कहते हैं हम लोग कोप फी, ठीक है। एडिटिंग, ठीक है, एडिटिंग की जो कॉस्ट होती है और बीटा प्रोग्राम्स, बीटा प्रोग्राम्स के जब आप इनको टेस्टिंग के लिए एंड यूज़र साइड पे देते हैं टेस्टिंग के लिए, तो उसकी कॉस्ट इसके अंदर आ जाती है। डिस्ट्रीब्यूशन कॉस्ट, अच्छा डिस्ट्रीब्यूशन कॉस्ट के अंदर कौन कौन सी आ जाती है हमारे पास? सैलरीज, ठीक है, सैलरीज जो भी काम हो रहा है उसके लिए जो भी लोग काम कर रहे हैं उनकी सैलरीज आएगी। सैलरीज, डॉक्यूमेंटेशन जो हम बनाते हैं मैनुअल वगैरह वो, पैकेजिंग, ठीक है, जो हम अपने रैप वगैरह करते हैं, पैकिंग करते हैं अपने प्रोजेक्ट की, मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट, मार्केटिंग, उनकी एडवर्टीजमेंट, उनकी शिपिंग, ठीक है, डिप्लॉय करने की सारी कॉस्ट जो है वो एस्टिमेटिंग डिस्ट्रीब्यूशन कॉस्ट के अंदर आ जाती है। अच्छा, आगे है request for proposal, R F P, request for proposal, ठीक है, ये क्या होता है? These are formal and detailed documents from large corporation who are outsourcing their multimedia development work, ठीक है, ये एक हमारे पास क्या होता है, एक फॉर्मल एक डिटेल सा डॉक्यूमेंट होता है, ठीक है, जो कि अगर हम आउटसोर्सिंग वगैरह करते हैं तो ये क्या है, एक डॉक्यूमेंट ज़रूरी होता है, ठीक है। इसके ऊपर क्या है, हमारी सारी डिटेल्स वगैरह वो लिखी हुई होती हैं, प्रपोजल टाइप का होता है, ठीक है, डेवलपमेंट वर्क का। They provide information about the scope of the work and bidding process, ठीक है, जितना भी हमारा प्रोजेक्ट है उसका स्कोप कितना है, क्या चीज़ें उसके अंदर इंक्लूड है, क्या चीज़ें लिमिटाइज की गई हैं, उसकी बिडिंग के लिए कौन सा प्रोसेस अप्लाई किया जाएगा, ठीक है, ये सारी चीज़ें उसके अंदर रिटर्न फॉर्म में होती हैं। They are generally not very detail and specific, ठीक है, बहुत ज़्यादा डिटेल भी नहीं होती, लेकिन जो मेजर चीज़ें होती हैं वो इसके अंदर होती हैं, ठीक है, जो ज़रूरी होती हैं, स्पेसिफिक चीज़ें वो इसके अंदर जो है इंक्लूडेड होती हैं, ठीक है। यहाँ पे आर एफ पी का एक सैंपल आपको दिखाया गया कि जो जो चीज़ें रिक्वायर्ड है उन सब की डिटेल इसके अंदर डाली गई है, ठीक है। Bid proposal should contain an executive summary और एन ओवरव्यू ठीक है? अब बिड प्रपोजल के अंदर क्या है? जितनी भी एग्जीक्यूटिव समरी है, जो ओवरव्यू है, जो मेन उसका थीम है, वो सारा इसके अंदर डिस्क्राइब किया जाता है, ठीक है? The backbone of the proposal is the estimate and project plan which describe the scope of the work ठीक है? वही वाली चीज़ें हैं जो कि आपका प्रोजेक्ट का बैकबोन है मेन चीज़ें मेन पॉइंट है, ठीक है? एस्टिमेशन स्केजुलिंग प्लानिंग स्कोप ये सारी चीज़ें इसके अंदर ऐड की जाती हैं, ठीक है? The cost estimates for each phase or deliverable milestone and the payment schedule should also be included, ठीक है? उसके अलावा जो डिलीवरेबल है, हर एक डिलीवरेबल का टाइम उस डिलीवरेबल की कॉस्ट ठीक है? वो सारी इसके अंदर इंक्लूड होती है, ठीक है? मतलब ये फॉर्मल से दो डॉक्यूमेंट बना लिए जाते हैं कॉन्ट्रैक्ट इनको कह लें आप, ठीक है? इसके ऊपर जो फिर सारी चीज़ें मेंशन होती हैं साइन होते हैं और फिर जो है ये इनको कॉन्ट्रैक्ट को साइन करके फिर जो है डील होती है और आगे सारा काम होता है। Should contain the graphics and interactive goals of the project ठीक है? उसके अलावा आपके प्रोजेक्ट के गोल्स क्या हैं, ठीक है? वो सारे इसके अंदर होते हैं। Prepare a brief synopsis if the project is completed project की कंप्लीशन के टाइम पे एक साइनॉप्सिस सा बना लिया जाता है। साइनॉप्सिस होता है, छोटा सा ये भी एक डॉक्यूमेंट होता है, ठीक है? अप्रूवल के लिए, आपके प्रोजेक्ट अप्रूवल के लिए होता है, जो कि स्टार्ट के अंदर बनाया जाता है। और इसके अंदर जो है आपके प्रोजेक्ट की मेजर जितनी भी चीज़ें हैं, वो इसके अंदर इंक्लूड होती है, लिखी गई होती हैं साइनॉप्सिस में, ठीक है? List the terms and condition of the contract उसके अलावा जो उनसे रूल्स रेगुलेशन कंस्ट्रेंट्स कंडीशंस वगैरह वो सारी इसके अंदर लिखी गई होती हैं। The terms of a contract should include a description of the billing rate, the invoicing policy, third party licensing fees, fee and disclaimer for liability and damages. ठीक है उसके अलावा क्या क्या चीज़ें इंक्लूड होती हैं? आपके बिलिंग रेट्स इनवॉइसिंग पॉलिसी जो सी होती है ठीक है जो सी भी आपने रखी है वो। उसके अलावा अगर आप थर्ड पार्टी से आउटसोर्स वगैरह कर रहे हैं उसकी लाइसेंस फ़ीस उसके कॉन्ट्रैक्ट और उसके अलावा जो से भी अगर आपकी डैमेज हो जाती हैं चीज़ें और उसके लिए जो लाइबिलिटी है या फिर जो से आपने पेमेंट लेनी है या देनी है, वो सारी इसके अंदर इंक्लूड होती है, ठीक है? Design the proposal according to the client expectation ठीक है? क्लाइंट जिस तरह की रिक्वायरमेंट करता है उसी के अकॉर्डिंग वहाँ पे जो है आपने बना के देना होता है, ठीक है? वो डिस्क्रिप्शन होती है और proposal should appear plain and simple yet business like ठीक है? बड़ा प्लेन सिंपल और ज़्यादा भरा हुआ ना हो, लेकिन बिज़नेस की लुक उसमें आ रही हो, ठीक है? पता चले कि कोई प्रोफेशनल चीज़ है, ठीक है? बच्चों वाली चीज़ भी ना लगे बिल्कुल।
A table of content or an index is a straightforward way to present the elements of a proposal in condensed overview. ठीक है? हम क्या करते हैं इजी वे है टेबल ऑफ कंटेंट्स बना लेते हैं इंडेक्सिंग कर लेते हैं, जिससे क्या सारी चीज़ें नंबरिंग दे के लिख लेते हैं। उससे इजी हो जाता है सारी चीज़ों को वेरीफाई करना चेक लिस्ट बनाना कि ये सारी चीज़ें इंक्लूड हो गई हैं या नहीं हुई, ठीक? Need analysis and description describes the reason the project is being put forward ठीक है? नीड एनालिसिस एंड डिस्क्रिप्शन अच्छा अब यहाँ पे क्या है? आप जब एनालिसिस करते हैं कि ये चीज़ें क्यों चाहिए, ठीक है, इनका बेनिफिट क्या होगा तो क्या है, हमें सारी चीज़ें क्लियरली पता चल जाती हैं कि ये हम प्रोजेक्ट बना क्यों रहे हैं, इसका इन फ्यूचर हमें क्या फ़ायदा होगा, ठीक है। It is necessary to describe the target audience and target platform ठीक है। उसके अलावा ये प्रोजेक्ट किन लोगों के लिए बनाया जा रहा है, टारगेट ऑडियंस कौन सी है, टारगेट प्लेटफॉर्म क्या है, इन्वायरमेंट क्या है जहाँ पे ये चलना है, ठीक है, किस इन्वायरमेंट किस सिस्टम के ऊपर चलना है, वो सारी चीज़ें इसके अंदर इंक्लूड होती हैं, ठीक है। उनको सामने रख के फिर उसके अकॉर्डिंग ही सारा काम होता है। Next, creative strategy. This section describes the look and feel of the project. Creative strategy क्या कहता है, आपके प्रोजेक्ट की एस्थेटिक बताता है, लुक एंड फील, उसकी अपीयरेंस बताता है, उसकी लेआउट बताता है, ठीक है, तो किस तरह से हमारे सामने शो होगा। This is useful if the reviewing executive were not present for the primary discussion, ठीक है। फिर अगर जो है कोई एग्जीक्यूटिव, चीफ एग्जीक्यूटिव वगैरह उस टाइम पे अवेलेबल नहीं है, तो ये सारी चीज़ें क्या उनके रिव्यू के लिए वहाँ पे रख दी जाती हैं, ठीक है, ताकि जो है बाद में जब वो रिव्यू वगैरह करें। Project implementation. This section contains a detailed calendar, PERT chart, Gantt chart and the list of a specific task with associated completion dates, deliverable and work hours. ठीक है, अब प्रोजेक्ट इम्प्लीमेंटेशन के अंदर वो क्या है, क्या रहे हैं, किसके अंदर क्या क्या चीज़ें होंगी, जो भी detailed calendar, PERT chart, Gantt chart. ये चार्ट क्या काम करते हैं, पर्ट चार्ट, गैंट चार्ट, कल भी इनकी बात हुई थी। ये प्रोजेक्ट मैनेजमेंट टूल है, सॉफ्टवेयर है, जिनके अंदर क्या हम सारी एक्टिविटीज़ लिखते हैं, साथ में उनका बजट, उनका टाइम, उनकी कॉस्ट, ठीक है, कितने टाइम में वो बनेगा, ये सारी चीज़ें वहाँ पे स्पेसिफाई होती हैं, ठीक है। तो ये यहाँ पे क्या है, इसकी इम्प्लीमेंटेशन के अंदर हेल्प करता है, पता चल जाता है कि कितना काम हमने कितने टाइम में किया है, ठीक है। ये यहाँ पे फिर आपको बिड प्रपोजल जो है वो दिखा दिया गया है, ठीक है, शो करवा दिया गया है। और यहाँ पे जो है इसकी समरी है, इसको देख लेते हैं।